C I E T N C E R T की ओर से प्रस्तुत है कक्षा पाँच के लिए गणित की पाठ्यपुस्तक गणित का जादू का बारहवां अध्याय, स्मार्ट चार्ट, पेज एक सौ उनसठ। ची ची, म्याऊं म्याऊं। यामिनी ने एक प्रोजेक्ट जानवर और पक्षी पर काम किया। उसने अपनी कक्षा के सभी बच्चों से उनके सबसे प्यारे पालतू जानवर के बारे में पूछा। हर एक उत्तर को लिखने के लिए उसने टैली Chinh लगाना शुरू कर दिया। अगर किसी ने कहा बिल्ली तो उसने Talika में बिल्ली के सामने एक रेखा खींची। फिर किसी ने दोबारा बिल्ली कहा तो यामिनी ने एक रेखा और खींची। इसलिए इस निशान का मतलब है दो बिल्लियाँ और इस निशान का मतलब है पाँच बिल्लियाँ। कुल 24 बच्चों ने बिल्ली को अपना प्यारा पालतू जानवर बताया। यामिनी की Talika पूरी करने में मदद करो। यहाँ एक Talika कुछ बच्चे, पशु और पक्षी दिए गए हैं। जानवर, टैली, चिन्ह, अंक, बिल्ली, चौबीस, कुत्ता, खाली जगह, खरगोश, गाय, तोता, बकरी, गिलहरी। टैली चिन्ह को देखकर Talika में हरेक जानवर की संख्या लिखो। यामिनी ने कुल कितने बच्चों से बात की? इस Talika में सबसे Zyada बच्चों का प्यारा पालतू जानवर कौन सा है? तुम कौन सा पालतू जानवर रखना चाहोगे? तुम इसे किस नाम से पुकारोगे? और कौन से जानवर घर पर रखे जा सकते हैं? चर्चा करो। पेज 160। यहाँ एक साइकिल और एक रिक्शा दिखाया गया है, जिस पर कुछ लोग बैठे हैं। सड़क पर टैली चिन्ह। सुमिता ने आधे घंटे सड़क के किनारे खड़ी होकर गुजरती हुई गाड़ियों को गिना। उसने हर गाड़ी के लिए टैली चिन्ह लगाया। इससे उसे हर तरह की गाड़ी को जल्दी से गिनने में मदद मिली। यहाँ सड़क पर कुछ वाहन, एक बच्ची और एक समोसे बेचने वाला दिखाया गया है। पेज 161। टैली चिन्ह, संख्या, साइकिल, खाली जगह, car, auto rickshaw, bus, cycle rickshaw, truck. हर एक तरह की गाड़ियों की संख्या Talika में लिखो। आधे घंटे में सुमिता ने सड़क पर कुल कितनी गाड़ियाँ देखीं? ट्रकों से ऑटो रिक्शों की संख्या Tiguni थी। सही या गलत? सात और बसों के लिए और दो और ट्रकों के लिए टैली चिन्ह लगाओ। आओ कोशिश करें।
अपने घर के आसपास का चक्कर लगाओ। पता करो कितने अलग अलग तरह के पेड़ तुम्हें दिखाई दे रहे हैं। क्या तुम्हें उनके नाम पता हैं? तुम पेड़ों के चित्र बना सकते हो। टैली चिन्हों से अलग अलग पेड़ों की संख्या लिखो। बच्चों को प्रेरित करें कि वे टैली चिन्हों का उपयोग करके कई तरह की वस्तुओं के आंकड़े बड़ी संख्याओं के साथ Record करें। पेज एक सौ बासठ। यहाँ एक कक्षा का दृश्य है जिसमें ब्लैक बोर्ड, अध्यापिका और बच्चे दिखाए गए हैं। साथ ही डोरी पर सूखते हुए कपड़े और एक महिला और एक पुरुष भी दिखाए गए हैं। मदद करने वाले हाथ। ईवीएस के पीरियड में अध्यापिका ने बच्चों से पूछा कि क्या वे अपने माता-पिता की घर के कामों में मदद करते हैं। इसके अलग-अलग उत्तर मिले। बच्चों ने उन कामों को बताया जिनमें वे अपने माता-पिता की सबसे Zyada मदद करते हैं। अध्यापिका ने सभी उत्तरों को इकट्ठा करके एक Talika में लिख दिया। यहाँ एक Talika दी गई है जिसमें लिखा है, घर के कामों में सबसे Zyada मदद बच्चों की संख्या। बाजार जाना सैतालीस, बर्तन धोना पंद्रह, कपड़े धोना तीन, खाना बनाना व परोसना पच्चीस, घर की साफ सफाई करना दस, माता पिता की मदद करने वाले कुल बच्चे खाली जगह। पेज एक सौ तिरसठ। क्या तुम दिए गए चपाती Chart को Talika में दिए गए आंकड़ों से पूरा कर सकते हो? एक।
प्रयास करके पता लगाओ।
वे बच्चे जिन्होंने खाना बनाने एवं परोसने में मदद की। क। कुल बच्चों में से एक बटा तीन बच्चे हैं। ख। कुल बच्चों में से आधे बच्चे हैं। ग। कुल बच्चों में से एक बटा चार बच्चे हैं। घर की सफाई दस। दो। अभ्यास का समय स्कूल के बाद। अपने दस दोस्तों से पूछो कि वे स्कूल के बाद अपना समय कैसे बिताते हैं। स्कूल के बाद क्या करना पसंद है? बच्चों की संख्या। टीवी देखना, खाली जगह, फुटबॉल खेलना, कहानियां पढ़ना। यहाँ कुछ बच्चे खेलते और सोते दिखाए गए हैं। पेज एक सौ चौंसठ। विज्ञापन। रागिनी को टेलीविज़न पर कार्टून देखना बहुत पसंद है। एक दिन उसने सोचा कि वह कार्यक्रमों के बीच में आने वाले विज्ञापनों को गिनेगी। उसने पाया कि हर ब्रेक में चौदह विज्ञापन आते हैं और उनमें से दस विज्ञापनों में बच्चे अभिनय करते हैं।
यहाँ एक बच्ची टीवी देखती हुई नज़र आती है। तुम्हारे विचार में इतने सारे विज्ञापनों में बच्चों को क्यों लिया जाता है? टीवी कार्यक्रम के बीच में आने वाले ब्रेक में विज्ञापनों को टैली चिन्हों की सहायता से गिनो। क्या समाचारों के बीच में भी विज्ञापन आते हैं? स्वयं करें। अगली बार टीवी पर अपना मनपसंद कार्यक्रम देखते हुए हर ब्रेक में आने वाले विज्ञापनों को गिनो। टैली चिन्हों का प्रयोग करो। जब भी तुम्हें विज्ञापन में कोई बच्चा नज़र आए तो उस टैली Chinh के नीचे एक बिंदु भी लगाओ। अपने उत्तर को अपने दोस्तों के उत्तर से मिलाओ। क्या तुम्हारे उत्तर अलग हैं? यहाँ एक लड़की बड़े बालों वाली, एक आइसक्रीम, कैन, चिप्स का पैकेट और साबुन का पैकेट दिखाए गए हैं। पेज एक सौ पैंसठ। गर्म और ठंडा। क्या तुमने टीवी या अखबार में मौसम की खबर देखी है? ये दो बार Chart हैं। इनमें दो अलग-अलग दिनों में चार शहरों का अधिकतम तापमान दिखाया गया है। ये शहर हैं दिल्ली, शिमला, बेंगलोर और जैसलमेर। 40 degree Celsius 30 degree Celsius 20 degree Celsius 10 degree Celsius 33 degree 22 degree 28 degree 38 degree. Delhi, Shimla, Bangalore, Jaisalmer. एक जून। 40 degree Celsius 30 degree Celsius 20 degree Celsius 10 degree Celsius 23 degree 10 degree 24 degree 25 degree. Delhi, Shimla, Bangalore, Jaisalmer. एक दिसंबर। बार Chart से पता करो, एक जून को कौन सा शहर सबसे गर्म है? एक दिसंबर को कौन सा शहर सबसे ठंडा है? किस शहर में एक जून और एक दिसंबर के बीच तापमान में सबसे कम बदलाव आया? खुद करो। किसी एक दिन किन्हीं भी तीन अलग-अलग शहरों को चुनो और टीवी या अखबार से उनका तापमान Record करो। अब इस Record से अपनी कॉपी में बार Chart बनाओ और अपने दोस्तों से इस बारे में कुछ प्रश्न पूछो। देखो, क्या वे तुम्हारा Chart समझ पाए? बच्चों को भारत के मानचित्र में अलग-अलग शहरों को ढूँढने में मदद करें। वे शहरों के तापमान के बदलाव को समझकर वहाँ के मौसम के बारे में जानें। पेज एक सौ छियासठ।
ऑस्ट्रेलिया में खरगोश। पहले ऑस्ट्रेलिया में कोई खरगोश नहीं थे। 1780 में ऑस्ट्रेलिया में खरगोश लाए गए। उस समय वहाँ पर ऐसा कोई जानवर नहीं था जो खरगोशों को खाता हो, इसलिए वहाँ पर खरगोश जल्दी जल्दी बढ़ने लगे। सोचो, उन्होंने फ़सलों का क्या किया होगा।
नीचे दी गई Talika से समझ सकते हैं कि खरगोशों की हर साल
कितनी बढ़ोतरी हुई।
यहाँ एक Talika दी गई है जिसमें लिखा है।
साल। खरगोशों की संख्या। शुरू। दस। एक साल। अठारह। दो साल। बत्तीस। तीन साल। अट्ठावन। चार साल। एक सौ आठ। पाँच साल। खाली जगह। छह साल। खाली जगह। एक। हर साल के बाद खरगोशों की संख्या क। पिछले साल की संख्या के दुगुने से कुछ कम थी। ख। पिछले साल की संख्या से Dugni थी। ग। पिछले साल की संख्या से आठ Zyada थी। घ। पिछले साल की संख्या के दुगुने से कुछ Zyada थी। दो। छठे साल के अंत में खरगोशों की संख्या हो गई लगभग चार सौ, छह सौ, आठ सौ। तीन। किस साल के बाद खरगोशों की संख्या एक हज़ार को पार कर गई? सन्निकटन की समझ को बढ़ावा देने के लिए ऐसे कुछ और उदाहरणों का अभ्यास कक्षा में करवाएँ। पेज एक सौ सड़सठ। परिवार वृक्ष। माधव अपने माता-पिता के साथ एक शादी में गया। वहाँ वह बहुत सारे रिश्तेदारों से मिला, पर वह सबको नहीं जानता था। वह अपनी माँ के दादा से मिला और उसे पता लगा कि उसकी माँ की दादी ज़िंदा नहीं हैं। उसे यह भी पता लगा कि उसकी माँ की दादी की माँ अभी ज़िंदा हैं और उनकी उम्र सौ साल से Zyada है। माधव उलझ कर रह गया। वह अपनी माँ की दादी की माँ के बारे में तो सोच भी नहीं पा रहा था। इसलिए माधव की माँ ने उसको समझाने के लिए एक परिवार वृक्ष बनाया। यहाँ एक परिवार वृक्ष दिखाया गया है। पीढ़ी पाँच। पर पर नाना, पर पर नानी, शोभना के दादा के पिता, शोभना के दादा की माँ, शोभना की दादी के पिता, शोभना के नाना के पिता, शोभना के नाना की माँ, शोभना की नानी के पिता, शोभना की नानी की माँ।
पीढ़ी चार, परनाना, परनानी। शोभना के दादा, शोभना की दादी, शोभना के नाना, शोभना की नानी। पीढ़ी तीन, नाना नानी। शोभना के पिता, शोभना की माँ। पीढ़ी दो, माधव के माता पिता, माधव के पिता, माधव की माँ शोभना। पीढ़ी एक, माधव। पेज एक सौ अड़सठ। माधव की माँ ने इस चित्र से माधव को उसके परिवार के बारे में समझने में मदद की। तुम भी अपने बड़ों के बारे में ऐसे ही परिवार वृक्ष की मदद से पता लगा सकते हो। माधव के परिवार वृक्ष को देखकर इन प्रश्नों के उत्तर दो। एक, शोभना के कुल कितने परनाना परनानी हैं? दो, माधव के कुल कितने पर पर नाना पर पर नानी हैं? तीन, माधव की सातवीं पीढ़ी में कुल कितने बड़े होंगे? चार, अगर माधव इस परिवार वृक्ष को आगे बढ़ाए तो किस पीढ़ी में 128 बड़े होंगे? बढ़ते हुए पौधे का Chart. यहाँ एक Chart दिया गया है। दिन, पौधे की लंबाई सेंटीमीटर में। शून्य शून्य, चार, एक Dashamlav चार, आठ, पाँच Dashamlav तीन, बारह, नौ Dashamlav पाँच, सोलह, दस Dashamlav दो, बीस, दस Dashamlav नौ। अमित ने मूंग की दाल के कुछ बीज ज़मीन में डाले। पहले चार दिनों में पौधे की लंबाई एक Dashamlav चार सेंटीमीटर हो गई। उसके बाद वह तेज़ी से बढ़ने लगा। हर चार दिन बाद अमित ने पौधे की लंबाई नापी और अगले पृष्ठ पर बने Chart में बिंदु लगाया। उदाहरण के लिए अगर हम चौथे दिन पर लगे बिंदु को देखें तो पता लगेगा कि पौधे की लंबाई एक Dashamlav चार सेंटीमीटर है। हर बिंदु की ऊंचाई पर विचार करो और Talika से जांचो कि अमित ने बिंदु ठीक लगाए हैं कि नहीं। पेज एक सौ उनहत्तर। यहाँ एक Chart दिया गया है। पौधे की लंबाई सेंटीमीटर में बारह, ग्यारह, दस, नौ, आठ, सात, छः, पाँच, चार, तीन, दो, एक, शून्य, चार, आठ, बारह, सोलह, बीस दिन।
Graph से पता करो। क, किन दिनों में पौधे की लंबाई सबसे Zyada बढ़ी? एक, शून्य से चार, दो, चार से आठ, तीन, आठ से बारह, चार, बारह से सोलह, पाँच, सोलह से बीस। ख, चौदहवें दिन पौधे की लंबाई कितनी होगी? अंदाज़ा लगाओ। एक, आठ दशमलव सात सेंटीमीटर, दो, नौ दशमलव नौ सेंटीमीटर, तीन, दस दशमलव दो सेंटीमीटर, चार, दस दशमलव पाँच सेंटीमीटर। ग, क्या यह पौधा हमेशा बढ़ता रहेगा? सौवें दिन पौधे की लंबाई क्या होगी? अंदाज़ा लगाओ। आखिरी प्रश्न पर बच्चों को आपस में चर्चा करने को कहें। बच्चों को प्रेरित करें कि वे अपने आसपास के विभिन्न पौधों और जानवरों की बढ़ोतरी देखें। इसी के साथ चौदह अध्यायों वाली इस पुस्तक का बारहवां अध्याय पूरा हुआ। स्वर मोइनुल हसन नियाजी।
तकनीकी नियंत्रण बैटलेंग लिंगदोह, तकनीकी सहायक विकास संघवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा।
निर्माण एवं निर्देशन विमलेश चौधरी। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.